Hello friends, welcome back to our channel education and learning point. दोस्तों, ये आज का हमारा टेस्ट नंबर सैंतीस है। तो चलिए शुरुआत करते हैं पहले प्रश्न की। पहला प्रश्न है, महमूद गजनवी ने कितनी बार भारत पर आक्रमण किया था? तो वो कितनी बार आक्रमण किया था महमूद गजनी ने भारत पर? तो वो किया था सत्रह बार। Option C is correct. Next है हमारा, निम्नलिखित में से विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा कौन सा है? तो विश्व का जो सबसे बड़ा डेल्टा है वो कौन सा है? वो है हमारा Ganga Brahmaputra delta. Option A is correct. अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या है तीन। प्रत्येक वर्ष इस दिन को विश्व पर्यावरण दिवस के रूप में मनाया जाता है, यानी कि वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे के रूप में किसको मनाया जाता है हर साल? तो वो मनाया जाता है पाँच जून को। पाँच जून को वर्ल्ड एनवायरनमेंट पर्यावरण दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या है चार। भारत में शहीद उधम सिंह की 122वीं जयंती कब मनाई गई? तो जो शहीद उधम सिंह जो है वो 122वीं जयंती कब मनाई गई? तो वो मनाई गई इनकी 26 दिसंबर 2021 को। ऑप्शन सी इज करेक्ट. 26 दिसंबर 2021 को जो शहीद उधम सिंह हैं उनकी 122वीं जयंती मनाई गई। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या है पाँच। जनवरी 2021 तक भारत के राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो वो कौन थे जनवरी 2021 तक भारत के राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष? वो थे अरुण मिश्रा, यानी कि न्यायमूर्ति अरुण मिश्रा कुमार मिश्रा। और ये जो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के जो अध्यक्ष और सदस्यों का कार्यकाल रहता है वो कितना रहता है? अध्यक्ष मतलब सदस्यों का और अध्यक्ष का कार्यकाल वो रहता है तीन वर्ष का कार्यकाल रहता है और सत्तर वर्ष की उम्र तक, सत्तर वर्ष की या भी जो भी पहले हो जाए इससे, तीन वर्ष का कार्यकाल या सत्तर वर्ष की उम्र। तो जो इसका आंसर है वो न्यायमूर्ति अरुण कुमार मिश्रा है। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या है छः। निम्नलिखित में से किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में आपको एक सींग वाले गैंडे, भारतीय गैंडे के प्राकृतिक, ये आवाज़ नहीं है, माफ़ कीजिएगा, ये आवास होगा यहाँ पर, आवास। निम्नलिखित में से किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में आपको एक सींग वाले गैंडे हैं, भारतीय गैंडे के प्राकृतिक आवास मिलने का की अधिक संभावना है? तो वो किस राज्य में है अधिक संभावना? वो है हमारी असम में। ऑप्शन सी इज करेक्ट. अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या है हमारी सात। पुष्यमित्र शुंग द्वारा मारा जाने वाला अंतिम मौर्य शासक था। तो वो पुष्यमित्र शुंग द्वारा मारा जाने वाला अंतिम मौर्य शासक कौन था? वो था हमारा Brihadratha. Option A is correct. अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या हमारी आठ। भारत के अड़तालीसवें मुख्य न्यायाधीश कौन है? भारत के जो अड़तालीसवें मुख्य न्यायाधीश हैं वो कौन है? वो हैं N V Ramana. N V Ramana जो है वो अड़तालीसवें मुख्य न्यायाधीश हैं। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या है नौ। भारत रत्न पुरस्कार किस वर्ष स्थापित किया गया था? जो भारत रत्न पुरस्कार है वो किस वर्ष किस वर्ष उसकी शुरुआत हुई थी? तो वो हुई थी उन्नीस सौ चौवन में भारत रत्न की शुरुआत हुई थी और ये हुई थी दो जनवरी उन्नीस सौ चौवन को। अच्छा, ये शुरुआत की किसने थी? ये शुरुआत की थी जो उस टाइम तत्कालिक जो राष्ट्रपति थे राजेंद्र प्रसाद, राजेंद्र प्रसाद जो थे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद द्वारा, राजेंद्र प्रसाद द्वारा इसकी शुरुआत की गई थी। और ये सबसे पहले दिया किसको था? ये जो भारत रत्न था ये दिया था जो हमारे दूसरे राष्ट्रपति थे डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्ण, राधा कृष्ण, उनको ये उन्नीस सौ चौवन में सबसे पहले भारत रत्न पुरस्कार दिया गया था। तो इसको जो इसका आंसर है वो ऑप्शन सी इज करेक्ट, उन्नीस सौ चौवन। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या है हमारी दस। पृथ्वी के वायुमंडल में दूसरे सबसे अधिक मात्रा में पाई जाने वाली गैस कौन सी है? तो पृथ्वी का जो वायुमंडल है हमारा, उसमें सबसे अधिक जो मात्रा में गैस पाई जाती है तो वो कौन सी पाई जाती है? वो पाई जाती है हमारी ऑक्सीजन। ऑक्सीजन जो है वो हमारी दूसरी वायुमंडल में दूसरी सबसे अधिक पाई जाने वाली गैस है। तो ये कितना परसेंट जो वायुमंडल में पाई जाती है ऑक्सीजन, तो वो कितना परसेंट पाई जाती है? वो पाई जाती है हमारी two point two zero point ninety five percent, यानी कि twenty point ninety five percent oxygen percent oxygen पाई जाती है। टू ज़ीरो पॉइंट नाइन फाइव यानी कि बीस दशमलव पचानवे परसेंट ऑक्सीजन पाई जाती है पृथ्वी का जो वायुमंडल है उसमें। और जो हमारी नाइट्रोजन है वो कितनी पाई जाती है? नाइट्रोजन जो है हमारी वो सबसे ज़्यादा पाई जाने वाली पहली गैस होती है, जो सबसे प्रचुर मात्रा में सबसे ज़्यादा पाई जाती है, वो है हमारी seventy eight point eight percent, seventy eight point eight percent gas पृथ्वी का जो हमारा वायुमंडल है उसमें नाइट्रोजन पाई जाती है। और गैसें कौन सी पाई जाती हैं? और बाकी हो गई हमारी ऑर्गन। ऑर्गन हमारी कितने परसेंट पाई जाती है? ऑर्गन हमारी पाई जाती है वायुमंडल में वो zero point ninety three, zero point ninety three percent argon पाई जाती है। और दूसरी कौन सी है? सी ओ टू जो है हमारी कार्बन डाइऑक्साइड, ये कितनी पाई जाती है? ये पाई जाती है हमारी zero point zero three six percent, zero point zero three percent, zero point zero three six percent हमारी सी ओ टू पाई जाती है। तो जो हमारा इसका आंसर है, इसका आंसर होगा ऑक्सीजन, जो कि twenty point ninety five percent oxygen पाई जाती है, जो कि सेकेंडरी सेकंड नंबर पर आती है। और जो फर्स्ट नंबर पे आ जाती है हमारी, वो आती है नाइट्रोजन, जो पाई जाती है seventy eight point point zero eight percent nitrogen पाई जाती है वायुमंडल में। तो अगला प्रश्न हमारा प्रश्न संख्या है ग्यारह। ध्वनि किस माध्यम से तेजी से यात्रा करती है? ध्वनि जो है वो किस माध्यम से तेजी से यात्रा करती है? तो वो यात्रा करती है ठोस, ठोस में सबसे तेज यात्रा करती है वो ठोस में करती है। ऑप्शन सी इज करेक्ट. अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या है बारह। जीएसटी परिषद की अध्यक्षता किसके द्वारा की जाती है? जो जीएसटी परिषद की जो अध्यक्षता है वो किसके द्वारा की जाती है? इसका क्या आंसर होगा? इसका आंसर होगा हमारा केंद्रीय वित्त मंत्री।
Option D is correct. जो जीएसटी परिषद की जो अध्यक्षता की जाती है वो की जाती है केंद्रीय वित्त मंत्री द्वारा। और अभी जो केंद्रीय वित्त मंत्री हैं वो कौन हैं? वो हैं निर्मला सीतारमण। निर्मला सीतारमण। तो ऑप्शन डी इज करेक्ट. अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या है हमारी तेरह। पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र के लिए जिम्मेदार है। तो पृथ्वी के जो चुंबकीय क्षेत्र है उसके लिए क्या जिम्मेदार है? तो उसके लिए जिम्मेदार है हमारा बाहरी कोर, आउटर कोर जो है, ऑप्शन सी इज करेक्ट. पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र के लिए आउटर कोर जो बाहरी कोर है वो जिम्मेदार है। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या है चौदह। चौदह दिसंबर 2019 में निम्नलिखित में से किस राज्य द्वारा दिशा अधिनियम पारित किया गया? दिसंबर 2019 में निम्नलिखित में से किस राज्य द्वारा दिशा अधिनियम पारित किया गया? तो ये किस राज्य द्वारा अधिनियम पारित किया गया? यह पारित किया गया आंध्र प्रदेश द्वारा। आंध्र प्रदेश द्वारा दिशा अधिनियम 2019 निम्नलिखित में से पाया गया Andhra Pradesh. Option B is correct. तो ये जो दिशा अधिनियम है ये किससे संबंधित है? ये हमारा संबंधित है, ये जो आंध्र प्रदेश दिशा एक्ट जो है 2019, ये संबंधित है महिलाओं महिलाओं और बच्चों के खिलाफ जो यौन उत्पीड़न है उनसे संबंधित है। और उनसे रिलेटेड जो अन्य भी अपराध होते हैं उनमें उनमें भी इसमें सजा का प्रावधान है दिशा एक्ट में। फिर से बता दूं मैं आपको, आंध्र प्रदेश में दिशा एक्ट 2019 महिलाओं और बच्चों के खिलाफ यौन उत्पीड़न से संबंधित है और जैसे अन्य अपराधों के लिए भी इसमें सजा का जो प्रावधान है तो वो है आंध्र प्रदेश ने इसकी शुरुआत की है। तो इसका अगला, इसका जो आंसर होगा हमारा ऑप्शन बी इज करेक्ट. तो अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या है पंद्रह। निम्नलिखित में से कौन एक ई ई कॉमर्स वेबसाइट नहीं है? निम्नलिखित में से कौन एक ई कॉमर्स वेबसाइट नहीं है? तो आप में से ज़्यादातर लोगों को पता होगा जो ऑनलाइन सोशल साइट्स वगैरह यूज़ करते हैं, ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं, तो उनको पता होगा कि ई कॉमर्स वेबसाइट इनमें से कौन सी नहीं है। तो कमेंट सेक्शन में वीडियो को पॉज करके आंसर ज़रूर दें इसका। तो वैसे इसका आंसर होगा ट्विटर जो है वो एक, जो ट्विटर जो है वो ई कॉमर्स वेबसाइट नहीं है। अच्छा, ये ई कॉमर्स वेबसाइट क्या होती है? ई कॉमर्स जो वेबसाइट वो उन पोर्टल्स को बोलते हैं जहाँ से आप सर्विस सर्विस जो होती है वो ख़रीद सकें। इन वेबसाइट्स पर वैसे इन वेबसाइट्स पर आप ऑनलाइन पेमेंट भी कर सकते हैं या कैश ऑन डिलीवरी भी कर सकते हैं। तो ये आपका रिलेटेड हो गया ई कॉमर्स। ई कॉमर्स ये साइट्स हैं आपकी ई कॉमर्स कहेंगे इनको। स्विगी हो गई आपकी, ऊबर हो गई, जो कैब आप नॉर्मली कहीं जाते तो बुक करते हैं तो ऊबर हो गया, स्विगी हो गई और फ्लिपकार्ट हो गया, ये सारी वेबसाइट्स हैं, ये आपकी ई कॉमर्स कहलाएंगी। और ये जो हो गया ये सोशल नेटवर्क हो गया आपका ट्विटर।
तो चलिए इसका जो आंसर है ऑप्शन डी इज़ करेक्ट. अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या हमारी सोलह, मेसोफिल कोशिकाएँ पौधे के किस भाग में पाई जाती है? मेसोफिल जो कोशिकाएँ हैं तो वो पौधे के किस भाग में पाई जाती हैं? तो वो पाई जाती हैं पत्ते में, leaf. Option B is correct. अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या है हमारी अठा सत्रह, तत्कालीन मद्रास प्रांत के भाषाई पुनर्गठन के बाद इस वर्ष किस वर्ष एक अलग आंध्र राज्य का गठन किया गया था? तो भाषाई पुनर्गठन के बाद किस वर्ष अलग आंध्र राज्य का गठन किया गया था? तो वो किया गया था उन्नीस सौ तिरपन के द्वारा, उन्नीस सौ तिरपन के द्वारा। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या है अठारह, हुमायूं नामा किसने लिखा था? हुमायूं नामा जो था वो किसने लिखा था? वो लिखा था गुलबदन बेगम ने। ये जो हुमायूं नामा था ये सोलहवीं सदी का इकलौता दस्तावेज था, सोलहवीं सदी का इकलौता दस्तावेज था हुमायूं नामा, गुलबदन बेगम ने लिखा था ये। अगला प्रश्न है हमारा, प्रश्न संख्या है उन्नीस, भारत में पिन कोड यानी कि पोस्टल इंडेक्स कोड जो था वो कब शुरुआत हुई थी इसकी? इसकी शुरुआत कब हुई थी? ज़्यादातर लोगों को पता भी होगा इसके बारे में। इसकी शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ बहत्तर में, उन्नीस सौ बहत्तर। ऑप्शन सी इज़ करेक्ट. उन्नीस सौ बहत्तर में पोस्टल इंडेक्स कोड की शुरुआत हुई थी, यानी पिन कोड की। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या है हमारी बीस, भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत के राष्ट्रपति को संसद के अवकाश के समय अध्यादेश जारी करने का अधिकार देता है? भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत के राष्ट्रपति को संसद के अवकाश के समय अध्यादेश जारी करने का अधिकार देता है? तो वो कौन सा अनुच्छेद है? वो है हमारा option C is correct, 123। जो 123 है वो संसद का जो विश्रांति काल में अध्यादेश प्रख्यापित करने की राष्ट्रपति को शक्ति, राष्ट्रपति की शक्ति है, राष्ट्रपति को शक्ति देता है। तो इसका है option C is correct, article 123। फिर से बता दूं मैं आपको, जो आर्टिकल जो आर्टिकल 123 है इसमें क्या है कि संसद के विश्रांति काल में अध्यादेश प्रख्यापित करने की राष्ट्रपति की शक्ति, आर्टिकल 123 में। आर्टिकल 232 जो है वो वो तो निरसित हो गया, यानी कि निरस्त कर दिया गया। और जो आर्टिकल हमारा 312 है वो क्या है, ये हमारा रिलेटेड है अखिल भारतीय सेवाओं से, यानी कि ये आती है हमारी आईएएस, आईपीएस और आईएफएस, ये हमारी हो गई अखिल भारतीय सेवाएं, यानी कि आर्टिकल 312। और बात कर लेते हैं अपने आर्टिकल 213 की, तो ये भी आर्टिकल 123 से मिलता जुलता ही है। तो इसमें बस डिफरेंस इतना है कि ये ये राष्ट्रपति के लिए होता है, विशा ये राष्ट्रपति के लिए शक्ति देता है और ये देता है गवर्नर के लिए, यानी कि 213 जो है वो विधानमंडल में विश्रांति काल में अध्यादेश प्रख्यापित करने की राज्यपाल की शक्ति। ये बात हो गई हमारी गवर्नर की और ये बात हो गई प्रेसिडेंट की। तो हमारा जो इसका आंसर है वो है हमारा ऑप्शन सी इज़ करेक्ट.
आर्टिकल 123। दोस्तों, आज के प्रश्नों की श्रृंखला हमारी यहीं पर समाप्त होती है और क्वेश्चन ऑफ द डे है हमारा, Uttar Pradesh institute of forensic sciences का निर्माण किया जा रहा है। Uttar Pradesh institute of forensic sciences का निर्माण किया जा रहा है, तो कहाँ पर किया जा रहा है? आंसर ज़रूर दिया कीजिए आप कमेंट सेक्शन में, तो आप इसका आंसर ज़रूर दें वीडियो के बाद। तो आज के प्रश्नों की श्रृंखला हमारी यहीं पर समाप्त होती है। मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए नमस्कार।